जय हिंद, BajrangiStudypoint में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग UPSSSC की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स पर चर्चा करने वाले हैं, जिसमें हम लोग बात करेंगे je 2018 के फाइनल रिजल्ट, रिजल्ट की, vdo 2018 का फाइनल रिजल्ट कब तक आएगा, lower pcs की न्यू वैकेंसी का क्या होगा, कब तक आएगी, और aso result कब तक आएगा, pet 2024 की जो न्यू वैकेंसी आई है या न्यू नोटिफिकेशन जो आएगा वो कब तक आएगा। तो इन सभी भर्तियों पर हम लोग latest update की चर्चा करने वाले हैं। और ये सभी वैकेंसी UPSSSC आयोजित कराता है, आप सबको पता है, इसीलिए हमने अपना टाइटल डाला है UPSSSC IMPORTANT UPDATES, यानी जो भी UPSSSC आयोग द्वारा परीक्षाएं कराई गई हैं या होने वाली हैं उनकी हम लोग इसमें चर्चा करने वाले हैं। तो जो भी अभ्यर्थी इन सभी भर्तियों से जुड़े हुए हों वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ताकि भविष्य में UPSSSC से कोई भी अपडेट आती है तो आप सब तक वीडियो के माध्यम से साझा कर दी जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। सबसे पहले यहाँ je 2028 में ये je 2018 का रिजल्ट है। तो je 2018 का रिजल्ट कब तक आएगा, तो इसकी बात करें, je 2018 का फाइनल रिजल्ट जून के द्वितीय सप्ताह में संभावित है, यानी जून के सेकेंड वीक में je 2018 वालों का रिजल्ट आ जाएगा। और जो मैक्सिमम या प्रबल संभावना है वो 10 से 15 जून की है, यानी आप ये कह सकते हैं मिड जून से पहले आपका रिजल्ट वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगा। यानी ये है कि ये पक्का है कि आपका रिजल्ट मिड जून से पहले ही आना प्रस्तावित है, और बाकी जैसी कोई खबर आती है तो आपको अपडेट कर दिया जाएगा। तो आप मोटा-मोटी ये मान लीजिए कि आपका रिजल्ट 10 से 15 जून तक हर हाल में आ जाएगा, और इससे जुड़ी अगर कोई अपडेट आती है तो वो भी आप सब तक वीडियो के माध्यम से साझा कर दी जाएगी। तो इसके लिए हमारे चैनल से कनेक्ट हो जाएँ। फिर आगे बात करते हैं vdo 2018 के फाइनल रिजल्ट की। जैसा कि अभी आपको पता है कि vdo का अभिलेख परीक्षण यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अभी चल रहा है, जो कि 17 मई तक होना है, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद अब इसमें सिर्फ फाइनल रिजल्ट आना ही बाकी रहेगा। तो vdo वालों का फाइनल रिजल्ट जो है जुलाई या अगस्त में संभावित है, यानी अगस्त अगर आप मैक्सिमम मान के चलें तो अगस्त या मिनिमम माने तो जुलाई, तो जुलाई से अगस्त में आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। और vdo वालों की फाइनल कट ऑफ क्या रहेगी, इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कि फाइनल कट ऑफ क्या रहेगी, क्योंकि जो कट ऑफ मैंने डीवी के लिए बताई थी उससे 0.5 का ही डिफरेंस था, वरना एग्जैक्ट कट ऑफ थी जो मैंने इसमें बताई थी। और अगर आप लोगों को यकीन ना हो तो आप हमारा प्रीवियस वीडियो सर्च करके देख सकते हैं जो मैंने उसमें एक्सपेक्टेड डीवी की कट ऑफ बताई थी, लगभग उतनी ही एग्जैक्ट कट ऑफ गई थी। और इसमें भी मैं फाइनल कट ऑफ को लेकर एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कि vdo की डीवी के बाद इसमें फाइनल कट ऑफ क्या रहेगी। तो फाइनल कट ऑफ अगर आपको जाननी है तो हमारे चैनल से जुड़ जाएं, जैसे ही वो वीडियो अपलोड होगा आप सब तक नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। और बात करें फाइनल रिजल्ट की, तो सचिव जी के अनुसार जुलाई से अगस्त में देने का मतलब उनका प्लान है, उनका इरादा है। तो आप ये मान के चलिए कि आप एट लास्ट अगस्त में आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा, और बाकी उससे पहले तो आ ही सकता है जुलाई में।
और कट ऑफ जानने के लिए आप हमारे वीडियो का इंतज़ार करिएगा कि एक्सपेक्टेड फाइनल कट ऑफ क्या हो सकती है, उस पर मैं एक वीडियो बनाऊंगा। तो ये तो है vdo 2018 के बारे में। अब बात कर लें lower pcs new vacancy के बारे में, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर pet 2023 से कोई चर्चित वैकेंसी रही है तो वो यही है lower pcs की। लेकिन इसमें जानकारी के अनुसार आयोग में अभी इसकी कोई चर्चा नहीं चल रही है, यानी अभी आयोग वाले लोअर वैकेंसी लाने के लिए अभी तैयार नहीं है। बाकी जैसा होगा आपको समय आने पर बता दिया जाएगा, यानी जैसे अगर कोई अपडेट मिलती है लोअर के बारे में तो आप सब तक तुरंत बता दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक बात और है कि कुछ चैनल वाले लोअर की भर्ती जुलाई में ला रहे हैं। अब ये पता नहीं कि वो लोग कहाँ से वैकेंसी को ला रहे हैं, क्योंकि जब अभी आयोग में कोई चर्चा चल ही नहीं रही है lower pcs वालों के लिए, तब पता नहीं वो लोग कहाँ से अपडेट दे रहे हैं। तो बाकी मेरे अनुसार अभी कोई संभावना नहीं है, लेकिन जैसा कोई अपडेट आता है तो आप सब तक तुरंत दे दिया जाएगा lower pcs के बारे में। और अभी ये भी कंफर्म नहीं है कि ये pet 2023 के थ्रू ही आएगी या pet 2024 के थ्रू आएगी, क्योंकि अभी आयोग को बहुत सारी वैकेंसीज को कंप्लीट करना है। तो फिलहाल लोअर पे अभी कोई ध्यान नहीं है इनका, और अगर इससे जुड़ी कोई अपडेट आती है तो आप सब तक तुरंत पहुंचा दी जाएगी। तो ये अपडेट है lower pcs के बारे में। अब बात कर लें aso result की, तो aso का रिजल्ट, aso का भी परिणाम 20 जून से पहले कभी भी जारी किया जा सकता है। यानी आप ये मान सकते हैं कि जूनियर इंजीनियर का और aso का रिजल्ट लगभग दो तीन, दो चार पाँच दिनों के अंतराल पर ही जारी होगा, या हो सकता है जेई और aso का लगभग एक साथ या एक आध दो दिन के अंतराल पर जारी हो जाए। तो इसको भी आप मिड जून ही मान सकते हैं, मिड जून के बाद कि aso वालों का रिजल्ट भी मिड जून तक जारी कर दिया जाएगा और aso और जेई वाले एक साथ ही इनका रिजल्ट आएगा, क्योंकि दोनों पर काम लगभग एक साथ ही चल रहा है। और बाकी अगर aso से रिलेटेड कोई अपडेट आती है तो वो भी आप सब तक वीडियो के माध्यम से साझा कर दी जाएगी। तो आज का हमारा लास्ट अपडेट pet 2024 की नई नोटिफिकेशन के बारे में है। देखिए, पेट के थ्रू कोई एग्ज़ाम तो हो नहीं रहे हैं, लेकिन पेट का एग्ज़ाम हो रहा है, तो इसका नोटिफिकेशन भी कभी ना कभी आएगा। तो इसका नोटिफिकेशन अगस्त के फर्स्ट वीक पहले सप्ताह में आ जाएगा। और इसका एग्ज़ाम अपने निर्धारित समय पर ही होता है, जैसे अक्टूबर नवंबर में, तो इसका एग्ज़ाम भी अक्टूबर नवंबर के आसपास होगा। हो सकता है अक्टूबर लास्ट में हो और नवंबर के स्टार्टिंग में हो। तो पेट ही एक ऐसा एग्ज़ाम है जिसे लोग मजबूरी में देते हैं। जब पहली बार 2021 में पेट आया था तब तो सभी ने बहुत खुशी से इसको दिया था, लेकिन बाद में सब लोग अब इसको मजबूरी में दे रहे हैं कि हो सकता है कब कौन सी वैकेंसी आ जाए जो उसमें पेट के लिए एलिजिबिलिटी मांग ली जाए, तो इसीलिए सब लोग पेट का एग्ज़ाम मजबूरी में देते आ रहे हैं। और अगर हम लोग अपने वीडियो को कंक्लूड करें तो ये कि जेई का फाइनल रिजल्ट जून के सेकेंड सप्ताह में संभावित है, यानी 10 से 15 जून तक आपका रिजल्ट फाइनल आ जाएगा। वीडीओ वालों का जो फाइनल रिजल्ट होगा वो जुलाई से अगस्त में आएगा। और आप फाइनल कट ऑफ के लिए हमारे चैनल से जुड़ जाएं। फाइनल कट ऑफ इस पर मैं एक दिन वीडियो बना के बताऊंगा, तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बात करें लोअर की, तो लोअर की अभी कोई चर्चा इसमें हो नहीं रही है, तो लोअर की अभी कोई आने के चांस दिख नहीं रहे हैं। बाकी जैसा होगा अपडेट कर दिया जाएगा। aso और जेई का रिजल्ट आसपास आएगा 2-4 दिन के अंतराल पर, और अगर मैक्सिमम डेट आप माने तो वो 20 जून से पहले आपका रिजल्ट आ जाएगा।
फिर pet2024 की बात करें तो उसका नोटिफिकेशन अगस्त के पहले सप्ताह में आएगा और उसका एग्ज़ाम अक्टूबर नवंबर में होगा। तो ये था UPSSSC की वैकेंसियों के बारे में कुछ IMPORTANT UPDATE. उम्मीद है आप जिस मकसद से आए होंगे आपको इसमें वैसा ही रिजल्ट मिला होगा। और अगर आप vdo 2018 की फाइनल कट ऑफ जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जैसे ही कट ऑफ का वीडियो बनाया जाए आप सब तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और बाकी सभी जानकारियां अच्छी लगी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। और इस चैनल से मैं आपको UPSSSC की IMPORTANT UPDATE देता रहता हूं, तो इसलिए आप हमारे चैनल से कनेक्ट हो जाएं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।